वेल्कम बैक टू दे चैनल कैसे हो आप सभी आशा करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे तो इस पार्टिकॉलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले जिपमर के बारे में आज जैसे कि आप लोगों को पता होगा जिपमर में इस बार एडमिशन से रिलेटर लेटेस्ट आ रहे हैं तो आप लोगों को चैनल को सबस्क्राइब कर लेना है और नोटिफिकेशन को ओन कर देना है तो नीट जिपमर बियसी नर्सिंग एन एलाइड हैल्स साइंस कोर्स एडमिशन फॉर दा अकैडमिक येर 2021 से 2022 आप सभी को बता दें कि नीट से बियसी नर्सिंग में इस बार डारेक्ट अडमिशन दे रहा है सबसे पहले युनिवस्टी जो यहाँ पर अडमिशन दे रहा है तो मैं आप लोगों को बता दू कि अडमिशन नोटिस भी यहाँ पर जारी कर दिया गया है उसके साथ साथ जो है जिपमर के दोरा जो है वेब साइट का लिंक भी तो complete update हम आप सभी को दिखाएंगे notice भी दिखाएंगे so students जो notice है वो आप लोगों ने यहाँ पर पहले I think जो देख भी लिया होगा कि need से BSC nursing में admission यहाँ पर जारी कर दिया गया है बट यहाँ पर जो main चीज है student that is कि यहाँ पर need से BSC nursing में होगा बट counselling वगेरा admission वगेरे सब क जीपमर करवाएगा तो जीपमर ने अभी जो है website का लिए देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही जल्दी admission process जो है start होने वाली है तो यह notice मैं आप लोगों को download करके दिखा देती हूँ वैसे आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे need जीपमर BSC nursing and allied health courses for the academic year 2021-2022 notice this and website link admission process जो है start होने वाली है तो चलो मैं आप लोगों को यह notice भी download जो है करके दिखाऊंगी बाकि यह जो अपना notice है इसमें यही बात बोल रखी कि जीपमर जो रहेगा वो BSC nursing में allied courses जो कि जैसे कि paramedical वगेरा रहे सभी में admission यहाँ पर कराने वाला है बड़ यह जो counseling वगेरा र 2021 से 2022 with reference to the above it is hereby informed that admission to BSC nursing and other allied जेतने भी courses है उसमें admission रहने वाल है merit score of a NEET UG national eligibility come entrance test NEET UG के marks के basis पर होगा conducted by the NTA national testing agency जो conduct करा है उसके लिए जीपमर जो रहेगा वो any separate entrance exam जो है conduct नहीं करेगा admission के लिए ठीक है 2021 से 2022 के लिए and same यहाँ पर यह mention करका है student की counseling और admission जो process रहेगी वो यहाँ पर जीपमर ही करवाने वाला candidate को register करना होगा separately थोड़ दा जीपमर पोर्टल जीपमर पोर्टल के थूँ आप लोगों को जो है अपर registration करना होगा register करना होगा अपने आपको further details जो रहेंगे वो जीपमर website पर upload कर दी जाएंगी and आप लोगों को kama.education.in पर लगातार updates के लिए विजिट करते रहना है जैसे कि मैं आप सुभी को अभी website link दिखा तो वहाँ पर students वहीं पर आप लोगों को registration link का आप लोगों के लिए attach किया जाना है within यहाँ पर जैसा ही neat का result आएगा 2-3 days में जीपमर जो है वहाँ पर website link जो है यहाँ पर जाल देगा तो सब कुछ जिपमर कराने वाला है तो आप लोगों को अभी alert हो जाना चाहिए maybe this possible कि इंडिया की जो topmost universities है उनमें आप लोगों का selection हो जाए आप लोगों का admission हो जाए नेट के मक्स के basis पर बिकोज यहाँ पर जैसे कि ABSC nursing and paramedical दोनों में यहाँ पर admission हो रहा ह तो इसके लिए जादा marks के आप लोगों को requirement नहीं है अगर आप लोगों के marks जो है 330 sorry 350 अनिस से जादा है तो आप लोगों को जरूर से जरूर ट्राइ करना चाहिए because जो cutoff है वो BSE nursing के जादा नहीं जाएगी and allied जो courses है उनकी तो बिलकुल भी जादा यहाँ पर नहीं जाए वीडियो को लाइक शेयर कर देना चैनल को सबस्क्राइब कर देना थैंक्यी